अस्सलाम वालेकुम, Punjab Safe City Authority TV के साथ मैं हूं आपकी होस्ट रिमशा अवान। नाजरीन, चार अगस्त youm-e-Shuhada, जिसमें जो है हम उन नौजवानों को ट्राइब्यूट पेश करते हैं जिन्होंने वतन की हिफाजत की खातिर अपनी जानों की नजराना पेश किया। नाजरीन, ये उनसे पूछें जिन्होंने माँ ने अपने बेटे खोए, जिन बच्चों ने अपने वालिद को खोया, जो बेवा हुई और जिन बहनों ने अपने भाइयों को खो दिया। बेशक हम कभी भी किसी भी सूरत में उनको जो है पे ऑफ नहीं कर सकते। और आज इसी सिलसिले में मेरे साथ मौजूद हैं SSP Admin captain retired Liaqat Ali Malik साहब। उनसे जानते हैं कि उनका इजहार ख्याल क्या है इस बारे में। अस्सलाम वालेकुम सर।
सबसे पहले तो ये है कि मुबीन शहीद जो हैं वो ज़ाहिद शहीद, तनवीर शहीद और उनके साथ हमारे साढ़े तेरह सौ के करीब जो पंजाब पुलिस के शुहदा हैं ये, और Lahore पुलिस के बिलखसूस तीन सौ सोलह शुहदा। जब भी कोई बंदा शहीद होता है हमारा पुलिस ऑफिशियल, आप गौर करें ना, वो बुनियादी तौर पे किस वजह से शहीद होता है। वो किसी चौक में खड़ा है, किसी ड्यूटी पे खड़ा है, वहाँ पे खुदकुश हमला हो जाता है, he is dead. सुबह घर से बच्चों को सबको मिल के आया, वो ठीक ठाक, शाम का वादा करके आया, किसी को कहा होगा कि मैं सब्ज़ी लेके आऊँगा आते हुए, किसी को कहा होगा मैं कपड़े लेके आऊँगा आते हुए, किसी को कहा होगा मैं चूड़ियाँ लेके आऊँगा बेटी आपके लिए आते हुए, बेटे को कहा होगा मैं कपड़े लेके आऊँगा आपको आते लिए, एंड एक ब्लास्ट होता है and he is no more. इसी तरह किसी जगह पे कोई डाकू किसी को लूट रहे हैं और पुलिस वाला उसको देखता और पुलिस वाला रिएक्ट करता है और पुलिस वाले को फायर लगता है and he is dead on the spot. वो घर से बिल्कुल ठीक पे करके आया था। पुलिस वाला हर लम्हे हालत जंग में है कि पता नहीं किस तरफ से। एक वो होता है कि हम किसी ऐसे पॉइंट पे खड़े हों जहां हमें पता हो कि सामने से गोली आनी है, तो हम अपने आप को प्रोटेक्ट कर लेते हैं, हम वहाँ मोर्चा बना लेते हैं, वहाँ कंक्रीट की दीवार बना लेते हैं, वहाँ हम अपने लिए को प्रोटेक्शन का को आड़ बना लेते हैं, कवर बना लेते हैं। लेकिन जब हमें ये पता हो कि किसी भी वक्त कहीं से भी चारों तरफ से गोली आ सकती है, तो फिर हम हर वक्त पुलिस वाला जो है वो उस गोली का निशाना कहीं से भी बन सकता है। वो पुलिस वाला जानते बूझते हुए कि घर से जब निकलता है कि मुझे कहीं भी गोली लग सकती है, और उसके बावजूद वो खुदकुश वाले को भी पकड़ता है, खुदकुश वाली गाड़ी को भी रोकता है और चेक करने की कोशिश करता है, जानते हुए कि डाकू आगे से फायर कर रहा है उसके सामने भी जाता है और उसको मुकाबला करता है और शहरियों को बचाने की कोशिश करता है। तो वो जो पुलिस वाला है वो सलाम डिज़र्व करता है। हम साल में एक दफ़ा चार अगस्त मना के हम उनके बच्चों को उसका हक नहीं दे सकते।
हम उस कुर्बानी का जवाब नहीं दे सकते। आप देखें, कोई पुलिस वाला ऐसा नहीं है जो शाम को अपने बच्चों के लिए मेहंदी लेके आ रहा हो, जो शाम को अपने बच्चों के लिए ईदी के कपड़े लेके आ रहा हो, जो अपनी बेटी के लिए चूड़ियाँ लेके आ रहा हो। घर वाले वेट कर रहे हैं, वो रात दो बजे तक मार्केट पे ड्यूटी कर रहा है, कैटल मार्केट पे ड्यूटी कर रहा है और ईद वाले दिन भी ड्यूटी कर रहा है। तो जिस दुख के साथ जब हम उन शुहदा के बच्चों को देखते हैं तो उनकी आंखों में नहीं देखा जाता। बदकिस्मती ये है कि मैंने पिछले दिनों एक पोस्ट लगाई सिर्फ इतनी बात पे कि पुलिस वाला जो है उसको हम जाँ बहक लिखते हैं तो उसको भी शहीद लिखें। तो यकीन करें इस सोसाइटी ने जितनी उसके ऊपर तनकीद की मैं आपको बता नहीं सकता मुझे कितनी तकलीफ़ पहुंची। पुलिस आपकी सोसाइटी का हिस्सा है, अगर कोई गलत काम करता है तो उसके फोरम्स बने हुए हैं, आए उनको, अगर कोई गलत है तो उसको ठीक करें, ना कि शहीदों की तौहीन करें। उनके वरसा के दिल दुखते हैं। मैं उस माँ को क्या जवाब दूँ जिसका बेटा उससे प्यार लेके आया है और वापस एक ताबूत में गया है पाकिस्तानी परचम में लिपटा हुआ, उसको क्या बताऊँ कि ईद के ऊपर वो किसको प्यार देगी। तो बराए मेहरबानी आएँ, पुलिस के शुहदा की कदर करें और जो ज़िंदा हैं उनको भी रिस्पेक्ट दें, क्योंकि वो हमारे लिए किसी न किसी गोली का रोज़ इंतज़ार कर रहे होते हैं हमारी जानें बचाने के लिए।
जैसा कि आपने कहा कि शहीद जो है वो कभी मरता नहीं है और कुरान पाक में भी है कि शहीद को मुर्दा ना कहें, वो हमेशा ज़िंदा रहता है। और इसी सिलसिले में आपने जो है शहदा की फैमिलीज़ के लिए बहुत ज़्यादा वेलफेयर के काम किए, जिसमें उनको घर देना, उनको चेक देना, उनको इस तरह के बहुत ज़्यादा आपके जो है वो काम है या कोशिशें हैं, उसके बारे में आप क्या कहेंगे?
देखें जी, ये आ, हमारे आईजी साहबान ने अपने अपने अदवार में जितना बेस्ट पॉसिबल पैकेज शुहदा के लिए कर सकते थे, दे हैव ट्राइड. और उसमें हम यहाँ पे अपने दफ्तर में हमारा वेलफेयर आए एक सॉफ्टवेयर मौजूद है जिसको हम बड़ा इफ़ेक्टिवली यूज़ करते हैं, जिसके ऊपर जो शुहदा और इन सर्विस डेथ के लोग हैं वो राब्ता करते हैं। अभी भी ईद से पहले भी शुहदा को उनका शुहदा पैकेज डिलीवर किया गया, आज भी आईजी साहब ने किया है और पिछली ईद पे भी हमने किया था, वो हम रेगुलर फीचर है। इसके अलावा जो उनके जो फिनेंशियल बेनिफिट्स हैं उनके, वो सारे के सारे उनको बहुत प्रायोरिटी के ऊपर और बड़ी उसको स्पीडी प्रोसेस में उनको मुकम्मल करवाया जाता है। लेकिन इसके साथ जो दूसरा पोर्शन है, ये कंपनसेशन शहादत का नेमुल बदल नहीं है, एक जान का नेमुल बदल नहीं है। जो स्टैटिस्टिकल वैल्यू ऑफ लाइफ है ना, वो एक करोड़ दो करोड़ रुपया नहीं लगाई जा सकती। लाइफ इससे बहुत ज़्यादा कीमती है और ख़ाली लाइफ की वैल्यू नहीं होती, उसके पीछे जो जज्बात होते हैं, जो उस बंदे ने अपनी बेटी को जो उसने शफ़क़त करनी थी, अपने बेटे से जो मोहब्बत करनी थी, जो उसकी बीवी के साथ उसका रिलेशन था, जो उसके बाप के साथ उसका रिलेशन था, जो वो माँ का सहारा था, जो बहन की इज़्ज़त का मुहाफ़िज़ था, वो सारी चीज़ों को वैल्यू नहीं किया जा सकता। तो ये सारी कंपनसेशन के बावजूद हम ये चीज़ें नहीं दे सकते। इसलिए मैं हमेशा लोगों से कहता हूँ कि जहाँ से कहीं कोई शहीद नज़र आए, ख्वाह वो पुलिस का शहीद है, ख्वाह वो आर्मी का है, ख्वाह वो किसी और अदारे का है, ख्वाह वो पब्लिक में से कोई बंदा शहीद हो गया, किसी ब्लास्ट की नज़र हो गया या इस तरह, तो उनके बच्चों के साथ शफ़क़त का सिलसिला फरमाएँ, उनका ख्याल रखें, उनकी फैमिलीज़ का ख्याल रखें, क्योंकि दे डिज़र्व रिस्पेक्ट। और जो कौमें अपने शुहदा को इज़्ज़त देती हैं, उनकी फैमिली को इज़्ज़त देती हैं ना, वो कौमें ही स्ट्रांग होती हैं और वही तरक्की करती हैं, और उन्हीं कौमों में एक रेजिलियंस, एक फोर्स और एक स्ट्रेंथ पैदा होती है आगे to fight it out further. तो अगर हम इनको इग्नोर करेंगे तो हमारे जान देने वाला, हमारे लिए जान देने वाले लोग आहिस्ता आहिस्ता कम होते जाएंगे और उसका नुकसान फिर इस कौम को ही होगा, ये कौम खोखली होती जाएगी, दीमक ज़दा होती जाएगी। इसलिए हमारी सबकी ज़रूरत है कि हम उन शुहदा को भी सलाम करें और उनकी फैमिलीज़ को भी सलाम करें।
Thank you so much sir. Last पे आपने शुहदा के लिए जो है एक नज़म लिखी है, अगर आप वो हमें सुना दें और व्यूअर्स को सुनाएं तो बहुत अच्छा होगा।
मैंने जी कुछ अर्सा पहले सोशल मीडिया के ऊपर किसी साहब ने तबसरा किया हुआ था पुलिस के ऊपर कि जी ये जो शहीद होते हैं तो ये कौन सा एहसान करते हैं, ये तनख्वाह नहीं लेते। तो उसके ऊपर एक नज़्म लिखी थी, वो मैं अपने नाजरीन की नज़र करता हूँ। मुझको मेरे बाबा दे दो, अब्बू वापस जल्दी आना, रोज़ मुझे अम्मी कहती है अब्बू को आ लेने दो, ईद के कपड़े, चूड़ियाँ, गजरे और मेहंदी, कुछ पोनियाँ, पिन्ने, कैचर, जूते, भैया के कपड़े भी लेने हैं। अहमद के अब्बू रोज़ ही शाम से पहले घर आते हैं, ईद के कपड़े, झूले, बागों की सैर पे ले जाते हैं। मेरे अब्बू क्यों रात ढले घर आते हैं। भैया रोज़ ही अम्मी से लड़ता है और ज़िद करता है, अम्मी उसको समझाती हैं, बेटा तेरे अब्बू गलियों में, बाज़ारों में, मस्जिद और मीनारों में, मंदिर, गिरजे और त्योहारों में, अहमद, सीमल, भील चंद और सब घर वालों की ईद, क्रिसमस और होली पर गोलियों में, तलवारों में, खुदकुश हमलों, अंगारों में जान हथेली पर रखकर दुश्मन का सामना करते हैं, जान देने से कब डरते हैं। और तेरे अब्बू को गाली देने वाले, और तेरे अब्बू को गाली देने वाले सुख की ईद तब करते हैं। इसलिए हर ईद शबरात मिलाद के दिन हम सब ही तन्हा होते हैं। अब्बू वो रोज़ ही रोना रोता है और अम्मी भी तो रोती है। कोई ईद शबरात मिलाद क्या आप भी घर पे होंगे तब? क्या कोई ईद शबरात मिलाद क्या आप भी घर पे होंगे तब? क्या सबकी जान बचाना फ़र्ज़ निभाना सिर्फ आपके हिस्से आया है? देखो अब्बू मैंने बाज़ार है जाना, बस आज तो तुम जल्दी आना, ईद में चंद ही दिन हैं बाकी। अच्छा बेटा अब मैं जाऊं, वक्त हुआ है।
अम्मी शाम हुई है, अबू कब लौटेंगे? ये फुफ्फो चाची और अंकल सारे क्यों आए हैं? ईद से पहले गले लगाकर मुझको क्यों मिलते हैं? ईद खुशी की होती है, मगर ये सब क्यों रोते हैं? ये सब सलाली परचम में लकड़ी का डिब्बा क्यों आया है? इसमें क्या रखा है? उम्मीदों के चंद पत्थर, टुकड़े हैं हड्डियों के शायद, या जलते गोश्त की खुशबू, या खाली है मेरे घर जैसा। अम्मी मेरे कपड़े, मेहंदी, चूड़ी, भैया को भी कुछ नहीं चाहिए, अब्बू से बस इतना कह दो, जब मर्जी रात को आए, कई दिन बाद आए, पर लौट आए। भैया रात को डर जाता है, ख्वाब में बाबा बाबा कहता है, मेरे सर पर हाथ रखो ना, मेरे सर पर हाथ रखो ना, बाबा एक बार लौट आओ ना। ठंडे कमरे में बैठे लोगों, मेरे डाकू चोर और गंदे बाबा, तुम्हारी खातर मरने वाले मेरे बाबा, बेहिस लोगों, ताने देने वाले लोगों, अपनी बेटी की आंखों में जब भी देखो, बेटे की जब उंगली पकड़ो और सैर को निकलो, तब ये सोचो बाबा की कीमत क्या है। मेरे सारे कपड़े जूते, चूड़ियां पिन्ने पूनियां पोनियां ले लो, मेरे सारे कपड़े जूते, चूड़ियां पिन्ने पोनियां ले लो, भैया की साइकिल और बस्ता, नौकरी चेक और पेंशन ले लो, मुझसे मेरा सब कुछ ले लो, मेरे बाबा मुझको दे दो, मेरे बाबा मुझको दे दो। शुहदा की कदर करें और इज्जत करें। जज़ाकल्लाह।